काशी के ज्ञानवापी में सर्वे रिपोर्ट से हुए नए खुलासे। मस्जिद वाले हिस्से में हिंदू देवी देवताओं के चित्र मिले, कमल, डमरू और त्रिशूल के निशान भी हैं, सिंदूरी रंग भी दिखा। पहले मंदिर होने के ये बड़े सबूत हैं।
कुछ जैसे दीपक लौ जलता रहता है, उस तरह का ही कलाकृति बनी हुई है। हाँ, ये कमल का फूल और दीपक के लौ की बातों को मैंने लिखा हुआ है। देखिए, इतना पूर्ण तो मैं नहीं कह सकता, कुछ भी नहीं कह सकता, लेकिन जो अवशेष हैं वो मंदिर के ही अवशेष हो सकते हैं, किसी मस्जिद के नहीं हो सकते।
ज्ञानवापी मामले में कई दिन तक किए गए सर्वे की पंद्रह पन्नों की रिपोर्ट पेश हुई है। सर्वे की वीडियोग्राफी की चिप बॉक्स में कोर्ट में सौंपी गई है।
सील्ड पैक्ड तीन बक्सा माननीय न्यायालय में हम लोगों ने दाखिल कर दिया, जो जो प्रिजर्व है।
ज्ञानवापी पर वाराणसी की अदालत में सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा, फिलहाल कार्रवाई के आदेश न दे अदालत। मुस्लिम पक्ष को डर था कि मस्जिद की दीवार तोड़ने के आदेश दिए जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में अब इस मामले पर कल सुनवाई होगी। वाराणसी के शहर मुफ्ती मौलाना अब्दुल बातिन नोमानी का दावा, बोले अकबर के जमाने से है ज्ञानवापी में मस्जिद, पहले ज्ञानवापी नहीं बल्कि आलमगिरी मस्जिद था नाम।
उसका असल नाम आलमगीरी मस्जिद है। ज्ञानवापी आज के डेट में एक मोहल्ले के तौर पर देखा जाता है।
ज्ञानवापी पर बोलकर फंसे समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव। अखिलेश ने इशारों में कहा, अयोध्या में भी रात के अंधेरे में रखवा दी गई थी मूर्तियां, बीजेपी ने साधे निशाने।
एक समय ऐसा था कि रात के अंधेरे में मूर्तियां रख दी गई। बीजेपी कुछ भी कर सकती है।
ज्ञानवापी मामले के बीच महाराष्ट्र में औरंगजेब मकबरे की सुरक्षा बढ़ाई गई और पांच दिन के लिए बंद भी किया गया। उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने दिया कानून व्यवस्था का हवाला, ज्ञानवापी में औरंगजेब ने ही बनाई थी मस्जिद। समाजवादी पार्टी के आजम खान की जेल से रिहाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने आज जमानत दी। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, जमानत मिलते ही आजम को दूसरे केस में पकड़ते हैं, ये क्या हो रहा है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा का कांग्रेस पर बड़ा हमला, बोले कांग्रेस अब न राष्ट्रीय है न लोकतांत्रिक पार्टी, बस भाई बहन वाली पार्टी रह गई है।
कांग्रेस भी न नेशनल रह गई है, न इंडियन रह गई है और न ही प्रजातांत्रिक रह गई। ये भी भाई बहन की पार्टी बनकर के खड़ी हो गई।
गुजरात में कांग्रेस छोड़ने वाले नेता हार्दिक पटेल ने कहा, मैंने अभी बीजेपी में जाने का फैसला नहीं किया है। हार्दिक ने कहा, पाटीदार हो या कोई दूसरा समुदाय, सबको कांग्रेस में परेशान किया जाता है।
बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डा का कांग्रेस पर बड़ा हमला, बोले कांग्रेस अब न राष्ट्रीय है न लोकतांत्रिक पार्टी, बस भाई बहन वाली पार्टी रह गई है।
कांग्रेस भी न नेशनल रह गई है, न इंडियन रह गई है और न ही प्रजातांत्रिक रह गई। ये भी भाई बहन की पार्टी बनकर के खड़ी हो गई।
हनुमान चालीसा विवाद में शिवसेना बनाम नवनीत राणा के मामले में दिलचस्प तस्वीर सामने आई। लेह में साथ दिखे नवनीत और संजय राउत। पार्लियामेंट कमेटी की बैठक में हिस्सा लेने के लिए दोनों लेह गए हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा, कुछ लोग कहते थे अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने से खून की नदियां बहेंगी, लेकिन हमने तीन सौ सत्तर को हटाया और एक कंकड़ तक नहीं चला।
और जो लोग कहते थे कि खून की नदियां बहेगी, मैं गर्व के साथ उनको कहना चाहता हूं, मोदी जी की सरकार की नीतियों के कारण खून की नदियां छोड़ो, कंकर चलाने की भी किसी में हिम्मत नहीं।
अब छत्तीसगढ़ में उठ रहा है मस्जिद पर लाउडस्पीकर का मुद्दा। हिंदू संगठनों ने पंद्रह दिन के अंदर लाउडस्पीकर हटाने का अल्टीमेटम दिया। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के भूपेश बघेल की सरकार है। मध्य प्रदेश के राजगढ़ में बारात पर पथराव के बाद हंगामा। मस्जिद के सामने से गुजर रही थी बारात। पुलिस का दावा है मुस्लिम गुट की तरफ से पथराव हुआ, तीन लोग घायल हुए हैं। छत्तीसगढ़ में एक पत्नी का आरोप, पति ने फोन पर तीन तलाक दिया। पुलिस ने शिकायत दर्ज की, गिरफ्तार होगा पति। आरोप है कि बच्चा न होने पर पति कर रहा था पत्नी को परेशान। रसोई गैस अब एक हजार से ज्यादा महंगी हो गई। हालांकि तेल कंपनियों ने इस बार साढ़े तीन रुपए दाम ही बढ़ाए हैं, लेकिन बार बार कीमत बढ़ने से अब सवा चौदह किलो वाले सिलेंडर की कीमत एक हजार तीन रुपए हो गई है। जम्मू कश्मीर के बारामूला अटैक में पुलिस ने चार संदिग्ध आतंकी समेत पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस का दावा है इनके पास से पांच पिस्टल, तेईस ग्रेनेड बम और विस्फोटक मिला है। बारामूला में शराब की दुकान पर हुआ था आतंकी हमला। जम्मू कश्मीर के विवादित नेता Yasin Malik terror funding case में दोषी करार। पच्चीस मई को एन आई ए की अदालत में सजा पर बहस होगी। यासीन को उम्र कैद तक की सजा हो सकती है। एबीपी न्यूज के स्पेशल शो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोली बीजेपी नेता उमा भारती, कहा धर्म संसद के नाम पर दूसरे समुदायों के खिलाफ जहर उगलना गलत है।
हाथ जोड़ के सबसे निवेदन कर रही हूँ कि ये देशवासियों से निवेदन कर रही हूँ कि जितने जल्दी हो सके ये गाली गलौज, अपमान मान ये बंद कर दीजिए।
इस शनिवार रात आठ बजे देखिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरा इंटरव्यू।
असम में बारिश के बाद आई बाढ़ में हुई है बड़ी बर्बादी। नगांव जिले में बाढ़ के पानी में बह गई बड़ी बड़ी सड़कें और पुल। दो लाख से ज्यादा लोगों पर संकट है। पचहत्तरवें कान फिल्म फेस्टिवल में केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर बोले, भारतीय सिनेमा का दुनिया में बड़ा स्थान।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।